नमस्कार सातियों आज हम बात करेंगे भई कुछ दो ट ओपिक बात करेंगे भई इसमें यह माली जी एक सरकार की महरभानी रही है और मैं एगजालो के तो पर पर अपसे भी चाहूँ है कि नीचे कमेंट करके बताए क्या इंडिया में ऐसा होता है वीडियो था लगे तो लाइक शेयर करें चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन करके रखें फेस्बुक पेज़ वाले पेज को फॉलो करके रखें तक कि आपको गल्प कंट्रीज यूए से रिलेटेड से इंफॉर्मेशन आप पे मिलती र ओबेले यहां से इंडिया जाने वाले लोगों के बारे में बात करूंगा क्योंकि इंडिया में एक समस्या होना चाहिए कि इंडिया ने कोऌग को आप कोई टेस्ट लेके एरपोर्ट इंडिया में आओगे फिर आपको यहां दुबारा कोई टेस्ट होगा या नी चार से पांस गंटे में दो कोई टेस्ट हो जाते हैं एक इंडिया में लेके आओगे फिर एरपोर्ट में यहां फे फ्री में होगा जिसकी रुपोर्ट आप के मोबाइल पर आ जाएगे आप सबको पता है जो लोग दुबई आ रहे हैं लेकिन क्या इंडियन सरकार ने ऐसा कर रखा है इंडियन गवर्वर्मेंट को मुझे लगता है कि ऐसा कर देना चाहिए अगर कोरोना इसमें इफेक्ट पड़ता है क्योंकि अब एक्सुल में अब अब कर रखा है इंडियन गवर्मेंट ने कर रका है लेकिन उसने छोड रखा है आपकी मरजी के ऊपर कि आप रिपॉट ले के आते हूं तो आपको कॉरोंटाईन नहीं किया जाएगा सिद्धा घर भेज़ जाएगा अब एक्जामपल के तोर पर हम समझते हैं अलांकि तोपिक दूसरा था लेकिन हमने इसको स्टार्ट कर दिया तो खतम करना पड़ेगा माली जी एक प्लेन में 170 यात्री है और 70 में से 50 लोगों ने कोई टेस्ट की रिपोर्ट ले ली क्योंकि उनको सिधा कर जाना है ये 100% शूर हो गया कि वो प्लेन में बैठे हैं उनके 50 लोगों के करोना नहीं है और 100 लोग बचे हैं वो लोग UAE से इंडिया जा रहे हैं या अपने अपनी कंट्री जा रहे हैं तो उन्होंने तो कोई जांस नहीं करवाई उन्होंने कुछ नहीं करवाया वो जैसे भी थे टिकट बनाई एर प्लेन में बैठ गए अब हो सकता है ये में आपको पता एवरेज 1000 के करीब कोरोना पोजिटिव आ रहे हैं ये की मैं बात कर रहा हूं 5 अक्टूबर की 1000 के करीब लोग कोरोना पोजिटिव आये हैं तो उन्हें हो सकता है इंडियन आदमी भी हो या प्ले करोना पोजिटिव पाए उन में से अगर कोरोना पोजिटिव है तो नहीं होगा तो फिर इस बात का सेंस मुझे नहीं लगता कि सरकार नहीं काम सही किया इंडियन करते हैं कि बाता है इंडिया और परफेंट टेस्ट लेकर आ ताकि आप 50 लोग उसमें बैटे को लेकर पिर आपका क्या मतलब होगा, क्योंकि आपको बैटना तो नहीं कि इसो लोगों के बीच में, जिनों ने टेस्ट नहीं करवाया, उन्हें से पता चले किसको करोना क्या पता चले भई, वो लोग फिर वहां पे इंडिया में जाके करोन टाइन होंगे, सो लोग, सो में से दो, लोग गरीब होते हैं पैसा नहीं है जो लोग दुबई कतर मस्कत बैरीन आ रहे हैं ना उनके पास करोना का पैसा मिलेगा 100% मिलेगा क्यूंकि टिगट का 20-25,000 जितना मिलता है तो भाई करोना का भी अर्च जो आदमें टिगट का करता है उसको करोना का करना चीए क्यूंकि यह बात हमारे फाइदेगी है समझरे बात को अब आप में से देख लीजिए आपने आप खुश हो गया आपको करोना के टेस्ट करवा लिया है दुबई में 96 पहले का घर जाते हैं आप एरपोर्ट जाओगे सिधा घर बेज देगे लेकिन आपके साथ में कितने लोग ऐसे जो बिना करोना टेस्ट किया आपके साथ में उसी प्लेन में बेठे हैं जो उनका वहां इंडिया में जाके करोना रिपोर्ट वो जांच करवाएंगे साथ दिन में एक दो दिन बाद में चार दिन में उसकी रिपोर्ट आएगी फिर पता चलेगा सो में से चार लोग करोना पोजीटिव पाए गये तो क्या वो प्रोशी को फिर वो उनके लक्षन उसमें नहीं जाएगे कोड़ोना तो पहलता है प्रोशी से सीधा आपको सब कि उसने CoronaじT कर वा रखा है वो तो बिना करोना टेस्ट के बैठा है तो पता चल ले कल को उसकी जांज में वोग वो पॉजिटिव आ घाया वो अपने पुडोस में बैठ़ा है to तो एरपोर्ट से अंदर बस में बैठ के जाओगे फिर आप एक जगह हो जाओगे फिर आप प्लेन में बैठोगे तो आपको पता कैसी बीड होती है जब तक शीट नहीं सेटल हो जाते बीड होती है एक दूसरे के ऐसे चिप क्यों होते हैं एक बंदा रिपोर्ट लेके यह इंडिया चाने वालों के पास उनमें से बाद में एरपोर्ट आप इंडिया उत्रोगे फिर आपको भीड में तो भाई क्या है यह क्या मतलब वह आप कमेंट करके बताएं आप यह मेरी राय सही है गलत है अब इंडिया में डाइसो दराम आपका कोरोना का टेस्ट लग यह इंडिया ने तो यह बोला है कि इंडिया नहीं कि आप लोगों के लिए नहीं है यह मैं सोचना कि इंडियन लोगों को छूड़ दे रखी है कि आप करोना टेस्ट लेके आओगे तो आपको घर बेज देंगे नहीं लेकर आओगे तो साथ दिन कोरुन टाइन रहना पड यह क्या से इसका मुझे तो यह बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी क्योंकि मैं वे आया हूं मेरे दो मेडिकल टेस्ट हुए जब भी मालो मैं कभी इंडिया जाता हूं मैं रिपोर्ट यहां से लेके जाओंगा हम और साथ में किस क्या हैं सब करोना वाले तो नहीं हैं फिर उनका एरपोर्ट पर होता है दूसरे दिन उसकी रिपोर्ट आ जाती है सब लोगों की तो अंडेड पर्सेंट स्योटी होगे कि हमें डर नहीं है लेकिन हम इन कंट्रीज में से युए से मालीज यह सभी है तब आप सोचए आपके साथ क्या हो सकता है ये सोचने का समधने का विसे है आप숙श मत हो ना कि आप के पास करोना की रिपोर्ट है तो को कुछ नहीं होने माला अपको कुछ नहीं होने वाला लेकिन आपके साथ 170 में से कितने लोगों ने रिपोर्ट ले रखी है तो कोई six मैने से को ऐसाल बर्चे दो साल से काम करते करते भीड बढ़ाके में से निकल के घर जा रहा उसके पास कौन सी करोना की रिपोर्ट है उसके पास तो कोई रिपोर्ट नहीं है वह तो वहां पे जाके कॉरंटाइन होगा ना क्यूंकि उसको तो पांस जार बचाने साथ दिन वह रहेगा वहां पे अगर 170 में से पांस रखें जब भी आप इंडिया जा रहे हैं तो आप सोच लें कि आपके पास करोना रिपोर्ट है आपको दिक्कत नहीं है लेकिन क्या आपके इधर वाले क्या इधर वाले या पीछे वाले आगे पास सबके पास क्या रोना रिपोर्ट है पोजिटिव नेगेटिव रिपोर रहुल दे तो वाइस सोने में स्वागा फिरत आप लोगों को विदेश गुद्कत नहीं ये विजख सेर कड़े आपको मेरी लगा किसी कमेंट ile में मूंचा लगी एक टो लोगे लॉइक करें जेंद हैं अच वीडियो हो न झालें ward झरें कर दिया।